दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से आप टीवी चैनल के ऊपर या फिर इंटरनेट के ऊपर देख रहे होंगे कि चाइना से ये कंटिन्यूसली न्यूज़ आ रही है कि चाइना के अंदर कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और उस वजह से गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर तेज़ी बढ़ सकती है। 23 दिसंबर 2022 को ये न्यूज़ आई कि चाइना के अंदर या फिर आप बोल सकते हो कि पूरी दुनिया के अंदर एक ही दिन में एक ही कंट्री के अंदर सबसे ज़्यादा कोरोना के केसेस पाए गए। 23 दिसंबर 2022 को चाइना के अंदर 37 मिलियन या फिर आप बोल सकते हो कि तीन करोड़ सत्तर लाख लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया। अब तक की जानकारी के अनुसार ये सबसे हाईएस्ट केसेस है एक ही दिन में। दोस्तों, आप इसके अंदर गोल्ड की परफॉर्मेंस देख सकते हो। ये न्यूज़ आई थी चार बज के दो मिनट पर। आप देख सकते हो उसके बाद गोल्ड ने कैसे परफॉर्म किया है। ये न्यूज़ आने के बाद आप देख सकते हो गोल्ड के अंदर कोई भी बड़ी तेज़ी या फिर कोई भी बड़ी मंदी नहीं आई है। दोस्तों, ये यही बताता है कि ये न्यूज़ इतनी इम्पोर्टेंस नहीं है। तो अभी आपको पता चल गया होगा कि कोरोना के केसेस जो चाइना के अंदर बढ़ रहे हैं उसको गोल्ड कितना इम्पोर्टेंस दे रहा है। मार्च 2020 में जब कोरोना पहली बार आया था तो वो समय पे गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर एक बहुत ही बड़ी तेज़ी बनी थी। लेकिन दोस्तों, आपको समझना पड़ेगा कि कोरोना मार्च 2020 के अंदर जब पहली बार आया था तो किसी भी एनालिस्ट को या फिर एक्सपर्ट को ये पता नहीं था कि ये कोरोना कैसे ख़त्म होगा या फिर इसका ग्लोबल मार्केट्स के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा। बहुत सारे लॉकडाउन्स भी लगे थे जिस वजह से इकोनॉमी बंद पड़ गई थी। लेकिन दोस्तों, आप सबको अभी पता है कि कोरोना के ऊपर वैक्सीन्स अवेलेबल है, तो आने वाले दिनों में अगर कोरोना बढ़ता भी है तो आपको पता है कि आपको प्रोटेक्शन के लिए वैक्सीन्स लेनी है, उसी तरह से आपको मास्क भी पहनने हैं। तो दोस्तों, अभी कोरोना उतना खतरनाक नहीं है जितना वो मार्च 2020 में था। तो उस वजह से गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर अगर आपको लगती है तेज़ी बनेगी तो हमें लगता है कि आप गलत सोच रहे हो। हमें लगता है आपको ये कोरोना की न्यूज़ को बाजू में रख देना चाहिए, क्योंकि अगर ये कोरोना की वजह से गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर तेज़ी बननी थी तो वो कब की बन जाती। स्मार्ट इन्वेस्टर या फिर बड़ा पैसा आपको ये न्यूज़ पता चलने तक का वेट नहीं करते। अच्छा होगा कि आप Dollar Index के ऊपर फोकस करें, जिसके अंदर हमें लगता है कि आने वाले दिनों में ऊपरी तरफ का एक अच्छा उछाल आ सकता है। हमने हमारे पिछले वीडियो में आपको क्लियरली बोला है कि Dollar Index के अंदर एक बहुत ही अच्छी गिरावट आई और उसके बाद से ये गिरावट अभी थम रही है। आप देख रहे हो कि Dollar Index नीचे जा रहा है, लेकिन उतना ही बाउंस Dollar Index के अंदर फिर से आ रहा है, जो ये बता रहा है कि सेलर एग्जॉस्ट हो रहा है, यानी कि सेलर्स अभी थक चुके हैं और इसी वजह से Dollar Index के अंदर एक अच्छा उछाल ऊपरी तरफ आना चाहिए। उसी तरह से Dollar Index के डेली चार्ट के ऊपर पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी है।
Dollar Index के अंदर अगर आने वाले दिनों में तेज़ी बनती है तो हमें लगता है ये फॉलिंग ट्रेंड लाइन उसे रेजिस्टेंस का काम कर सकती है। उसी तरह से ये हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन भी Dollar Index के लिए रेजिस्टेंस का काम करेगी। ये दोनों ट्रेंड लाइन जहां पर एक दूसरे को काटती है वो लेवल आता है 108 डॉलर के पास। और आप देख सकते हो ये दोनों ट्रेंड लाइन जहां पर काटती है वो डेट है 12 जनवरी 2023 को। दोस्तों 12 जनवरी 2023 को बहुत ही महत्वपूर्ण इवेंट है अमेरिका के अंदर। 12 जनवरी 2023 को अमेरिका के अंदर इन्फ्लेशन का डेटा आएगा, जिसका Dollar Index गोल्ड और सिल्वर के ऊपर बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट आ सकता है। दोस्तों हमें लगता है कि आज से लेकर 12 जनवरी 2023 तक आपको गोल्ड एंड सिल्वर के ऊपर बहुत ही सावधानी से काम करना चाहिए, क्योंकि Dollar Index के अंदर 108 डॉलर तक तेज़ी बढ़ सकती है। और हमें लगता है कि 12 जनवरी 2023 को जब ये डेटा आएगा उसके बाद Dollar Index के अंदर गिरावट की शुरुआत हो सकती है। तो अब से लेकर 12 जनवरी 2023 तक गोल्ड एंड सिल्वर के ऊपर बहुत ही सावधान रहे। गोल्ड के डेली चार्ट के ऊपर राइजिंग वेज पैटर्न बना है, जो कि एक बीरिश रिवर्सल साइन होता है। उसी के साथ आप देख सकते हो गोल्ड के डेली चार्ट के ऊपर निगेटिव डाइवर्जेंस भी बने हैं। तो पूरे पूरे चांसेस है कि आने वाले दिनों में गोल्ड के अंदर गिरावट बढ़ सकती है। आने वाले दिनों में गोल्ड के लिए पहला सपोर्ट रहेगा एक हज़ार सात सौ पैंसठ डॉलर का और गोल्ड के लिए सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट रहेगा एक हज़ार सात सौ पच्चीस डॉलर का। गोल्ड जब तक एक हज़ार सात सौ पच्चीस डॉलर के ऊपर है, हमारा नज़रिया गोल्ड के ऊपर खरीदारी का रहेगा। इंडिया के अंदर हमने क्लियरली बोला है कि तिरपन हज़ार चार सौ पचास ये गोल्ड के लिए पहला सपोर्ट है और गोल्ड जब तक बावन हज़ार से बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर है, हमारा नज़रिया गिरावट पे खरीदारी का होना चाहिए। सिल्वर के डेली चार्ट के ऊपर भी आप नेगेटिव डाइवर्जेंस को क्लियरली देख सकते हो, जो यही संकेत दे रहा है कि आने वाले दिनों में सिल्वर के अंदर भी गिरावट बढ़ सकती है। सिल्वर के लिए इंटरनेशनल मार्केट में सबसे पहला सपोर्ट रहेगा 22 डॉलर का और सिल्वर जब तक 20.40 डॉलर के ऊपर है, हमारा नज़रिया सिल्वर के अंदर गिरावट पे खरीदारी का होगा। इंडिया के अंदर सबसे पहला सपोर्ट है बासठ हज़ार का और सिल्वर जब तक साठ हज़ार से बासठ हज़ार के ऊपर है, इंडिया के अंदर भी हमारा नज़रिया गिरावट पे खरीदारी का रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो का सारांश ये है कि कोरोना की न्यूज़ को आप साइड में रखो और फोकस करो Dollar Index के ऊपर, क्योंकि हमें लगता है कि आने वाले दिनों में Dollar Index के अंदर एक अच्छा उछाल ऊपरी तरफ आना चाहिए।
हमने हमारे ये वीडियो के अंदर आपको क्लियरली बोला है कि आपको 12 जनवरी 2023 तक बहुत ही सावधानी से काम करना है गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.